नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सब लोग उम्मीद करता हूँ कि अच्छे ही होगे आ गया हूँ मैं एक नया वीडियो लेकर आज के वीडियो में हम जानेंगे कि गूगल ड्राइव क्या है और गूगल ड्राइव का यूज कैसे करें चलिए वीडियो को सुरू करते हैं वीडियो को सुरू करने से पहले इस गूगल ड्राइव के बारे में जो लोग जानते हैं वो लोग वीडियो को प्लीज किप कर दे और जो लोग नहीं जानते हैं वो लोग वीडियो में एंड तक बने रहे तो guys चलिए वीडियो को सुरू करते हैं वीडियो को सुरू करने से पहले आप अगर हमारी चैनल पर नहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना नोटिकेशन को और पे सेट कर लेना ताकि मैं जो वीडियो अबलोर करूँ आपको सक्षे पहले मिले और इस वीडियो को लाइक करना और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करना ताकि और लोगों को भी Google Drive कैसे यूज की जाती है वो पता चले तो गाइस चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो गाइस गूगल ड्राइव एक गूगल से बनाया गया बंदारन फाइल वनात्वक्ता सेवा है और उसमें हम अडियो फाइल वीडियो फाइल डॉक्यमेंट्स सब कुछ रख सकते हैं और अलग-अलग फोल्डर भी क्रियेट कर सकते हैं और ड्राइव से हम किसी को फाइल की लिंक कॉपी करके शेयर कर सकते हैं और एपी के फाइल भी शेयर कर सकते हैं कॉपी बनाकर यह सब कुछ कर सकते हैं तो आये यह सब कुछ मतलब होता कैसे है और कैसे किया जाता है यह सब आज हम इस वीडियो में सिखेंगे तो मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से आप कुछ ना कुछ जरूर सिखेंगे सबसे पहले हम चलते हैं ड्राइव में मतलब कि हाँ एक चीज़ आपको बता दू कि यह ड्राइव जो है उसके लिए एक अकाउंट होना जरूरी है मतलब कि इमेल आइडी होगा तो ही आप ड्राइव को यूज कर पाओगे और इमेल आइडी बनाने के बाद क्रियेट करने के आपको ड्राइव प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा तब स्कीर प्ले स्टोर से आप इंस्टल कर लोगे उसके बाद आप यूज कर सकते हो सो चलिए अब ज्यादा टाइम नहां लेते हुए स्टार्ट करते हैं सो गाईस सबसे पहले हम चलेंगे ड्राइव में मतलब कि ड्राइव का नाम गूगल ड्राइव है लेकिन मतलब मेरे फॉन में आशिस्टंट अक्टिवेट है इसलिए मैं बार बार गूगल ड्राइव ऐसा नहीं बोलूंगा क्योंकि वलना वो मतलब आशिस्टंट बोलने लगेगी इसलिए तो वो आपको समझ लेना है तो चलिए हम चलते हैं अब ड्राइव में तो गाइज अब हम फोल्डर में आचुके अब ड्राइव में जाएंगे तो यह ड्राइव है उसको मैं ओपन कर लेता हूं को और ब्राइव में ड्राइव हमारा ऑपन हो चुका है अब आपको बता दो कि जो ओर व्れ Elton और बेक्टेव जो होते हैं उसके पर चार होते हैं उसमें होंते होता है अफृर फाईल टेब तैब होता है और ऐसे चाहर होते हैं देखते हैं कौन-कौन सा है होम सबसे पहर होता है मैं Home Tab पर आ चुका हूँ तो यहां More Searching Drive के आगे स्वाइब करेंगे राइट साइड तो More Navigation Option है उसमें देख लेते हैं क्या-क्या है तो उसका ये Menu ओपन हो चुका है More Navigation Control में यह गूगल ड्राइटींग है जो यह ओपने उसके बाद रिजन थे ओफ लाइन है राइस है राइस है बेक अबसे और सेटिंग एंपन फिड़एक्स है यह स्टोरेज है, फिर यहां से स्टोरेज को बाई कर सकते हैं, मतलब की 15GB स्टोर हमें by default drive की और से मिलता है, अगर उससे ज्यादा आवश्यक्ता मतलब की जर्दत होती है, तो हम बाई कर सकते हैं, ज्यादा स्टोरेज याने की 15GB से ज्यादा, Google Drive, इतने उप्शन है, सबसे पहला है recent याने की हमने जो मतलब जो भी कुछ किया होगा, share किया होगा या तो फिर अगर आप्लाइन बना कर रखी हो या तो यह यहां से देख सकते हैं यह हम यहां से देख सकते हैं देख सकते हैं त्राश यानि की फ्रेंट्स प्राश में हम किसी भी ट्राइव के फोल्डर में से कोई भी फाइल या फोल्डर डिलीट करते हैं तो वो ट्राश में आके रहता है मतलब कि पर्मेंट्री डिलीट नहीं होता फिर अगर पर्मेंट्री डिलीट करना हो हमें तो यह यह देख सकते हैं तो यह देख सकते हैं तो यह सेटिंग में देख लेते हैं क्या क्या है फिर यह help and feedback है यहां से help ले सकते हो और feedback बेज सकते हो सेटिंग में अभी में गया नहीं हूँ इस टोरेज है यहां से स्टोरेज को buy कर सकते है हम सेटिंग को देख लेते है सेटिंग स्टोरेज मतलब होता है उसमें से मैंने 382 MB यूज किया है यह बता रहा है फिर यहां से स्टोरेज को मैंने बता ना सब्सक्राइब कर सकते हैं जसने से यहां से को रिसाट कर सकते हैं तो इस नोटिफिकेशन यहां से नोटिफिकेशन के सेटिंग कर सकते हैं उसमे देख लेते हैं तो यहां सो नोटिफिकेशन द्राइब करने मतलब कि जो भी फाइल हम अबलोड करते हैं यह मतलब notification panel से हम अगर देखना चाहे तो देख सकते हैं यहां से मतलब drive पर क्लिक करेंगे तो यहां से हम application की info देख सकते हैं की install हुआ है यहां से देख सकते हैं तो यह जो जो नोटिफिकेशन है उसे और ही रखना चाहिए यह मेरा email account मतलब show करता है यहां तो यहां show notification को check ही रखना है request for access 8 of 16 request for access है check request for access switch तो उसे भी check ही रखना है request for access मतलब की request for access मतलब की किसी को हम file के लिए request करते हैं या कोई हमें request करता है तो उसके notification भी देख सकते हैं मतलब request access देख सकते हैं comments 9 of 16 फिर यह comments है checked comments switch यह भी check रखना है मतलब by default जो हो ही रख लीजेगा उसमें कोई छेड़शार मत कीजिएगा upload and download है checked uploads and downloads switch वह भी check ही रखना है यहां भी check रखना है ताकि हम जो file upload करें वो upload और sync हो जाए बस तो app icon badges है उसे ही on ही रखना है तो इतने ही option से navigate up button out of list एक बार back आ जाता हूं में settings notification theme heading फिर यह theme मतलब setting में ही notification की right side में swipe करेंगे तो theme का option है यहां से आप theme चूज कर सकते हैं रख सकते हैं तो मैंने system default ही रखी है आपको अगर change कर सकते हैं चूज की में यहां से documents cache heading cda documents cast है clear cache remove all cache documents यहां से आप clear कर सकते हो लेकिन मैं नहीं करना चाथा इसलिए मैं यहां कुछ छेड़ता नहीं करूंगा cache size cache size is set at 250 MB यहां cache की size बताएगा data usage heading transfer files only over y-5 uploading and updating of files will pause when y-5 connection isn't available checked switch यहां transfer files only over y-5 uploading and updating of files will pause when y-5 connection isn't available checked switch यहां मतलब जो भी file हम upload करें वो अगर Wi-Fi से ही हो उसके लिए है तो यहां not check रखना है तो मैं not check कर देता हूं data usage warning transferring files over mobile data may incur additional charges depending on your mobile data plan out of list तो यह बता रहा है कि मतलब मैंने आपर चेक किया तो बता रहा है कि data alert warning आप मतलब कोई भी file upload या share करोगे तो उसका charge अपके mobile data में से लगेगा तो मैं ok देता हूं learn more but cancel but ok button settings transfer files only over y-fi uploading and updating the files will pause and y-fi connection isn't available not checked switch and navigate up button out of list तो इतना ही था बेका जाता हूं मैं drive search and drive more navigation options signed in as bottom branch a body branch a panic more navigation options button तो guys setting में इतना ही था अब हम बाहर आ चुके है फिर more option navigation ट्रोल आ चुका है उसके आगे swipe करते है अब right side signed in as bottom branch a body branch a pad it automatically by with gmail.com account and settings तो यहां से हम मतलब sign in account में हमारा उसके setting कर सकते है अगर change करना है तो यहां से कर सकते है देख लेते हैं उसमें account and settings close button signed in as bottom branch a body branch a pad it automatically by with gmail.com तो यहां मैं मैंने यह account से sign in किया हुआ है drive को यह show करता है manage your google account button फिर यहां से manage your google account करोगे तो मतलब आप कोई और account add कर सकते हैं जहां से add account कर सकते हो और manage your google account button out of list जहां से google account को manage कर सकते हो तो उसमें manage में क्या है देख लेते हैं google account home menu tab google account got a branch of done button google account colon got a branch of audio selected home personal info tab data and personal security data got a branch of google account menu tab help search tab before तो जाइस यह तो मतलब यहां क्लिक नहीं करना है manage account पर अगर क्लिक करते हो तो फिर वो browser में ले जाएगा selected protect your you have secure manage your data and personalization back button out of list navigation are तो मैं back आजाता हूँ drive signed in as got a branch of create button selected sign in as got a branch of body branch of at a got a gmail.com account and settings तो यह है यह यह भी देख लिया हमने अब आगे चलते हैं create button फिर यह create button है उसमें देख लेते हैं create button folder row one column one and grid two rows three columns upload column two scan Google Docs Google Sheets Google slide create button out of grid so guys यहां से हम कुछ भी create कर सकते हैं जैसे की folder upload folder upload column folder column one यहां से folder create कर सकते हैं upload column two यहां से मतलब कोई भी file हम upload कर सकते हैं किसी को मतलब हमारी drive में ही मतलब कि यहां upload पर click करेंगे तो वो सिधा हमें मतलब वो audio video और my file में जाने के लिए बोलेगा तो यहां से upload कर सकते हैं scan column three यहां से मतलब कोई भी folder और file को scan कर सकते हैं Google Docs row two column one यह Google Docs है मतलब यहां क्लिक करेंगे तो Google Docs की application हमें मतलब की install करवाने के लिए play store पर ले जाएगा Google Sheets column two यहां क्लिक करेंगे तो भी हमें play store पर sheet इंस्टॉल करने के लिए ले जाएगा Google Slides column three यहां भी क्लिक करेंगे तो हमें slide install करने के लिए play store पर ले जाएगा तो इतने option थे अब folder में देख लेते हैं तो guys मैंने जैसे ही folder पर क्लिक किया तो मेरे सामने keyboard open हो चुका है यहां मैं folder का नाम जो भी रखना चाहूं वो रख सकता हूं तो एक folder हम create कर लेते हैं So folder का नाम में लिख लेता हूं नाम मैं तो लेते हैं YouTube और के लेते हैं आप लेते हैं यहां टेसा इन और कर बेते हैं मैंने फोल्डर का नाम लिख लिया है एक फोर ब्लाइंड गौतम प्रजापती ऐसा लिख दिया है तो आगे चलते है तो आपने सुना होगा फोल्डर का नाम मैंने जो लिख लिखा है वो यहां में क्रिएट बटन पर क्लिक कर दूँगा तो यह हमारा फोल्डर क्रिएट हो चुका है तो यहां मतलब मारे ड्राइव पर मेरी मतलब मेरा जो टैब वो सिलेक्टेड है आगे कंप्यूटर टैब भी आता है अगर हमारे पास कंप्यूटर है तो हम ड्राइव को कंप्यूटर में भी यूज कर सकते हैं पर भाइ यहां अगर किलीक करेंगे तो सृटबाइड लुटर स्पारिट शोटबाइड फाइल यह सब खूच मारल यहां से चैन्ज कर सकते हैं उसमें क्या-क्य ओप्साने देखते हैं पर पेहला नेम यह वो शिलेक्टेड है लिए लास्ट मड़फाइड इतने option है तो उसमें से मडलब कुछ चैंड कर सकते हैं लेकिन मुझे नहीं करना है तो मैं ब्रेक आजाता हूं एक बार फिर यहां से व्यू एज लिस्ट उसमें देख लेते हैं यहां से मतलब की व्यू लिस्ट जो था तो मैंने क्लिक किया तो व्यू एज ग्रीट हो गया तो हमें व्यू एज लिस्ट ही रखना चाहिए तो मैं फिर से बापिस से व्यू एज लिस्ट कर देता हूं प्देट में प्सक्राइब कोग्ल दॉप्स तर्टो विर्थ वड्यू दॉश कोट विस्ट अब प्सक्राइब तो गाइज यह मेरे मतलब फोल आज बॉड जो ताइल से मैंने वल्ड़ यहां रखियो हैं यहां लिए तो यह हमने जो मतलब जो आँ नया फोल्डर क्रियेट किया था, वो है, तो उसमें अभी तो एमटी है, कुछ नहीं शो करेगा, देखते हैं तो यहां हम, मैंने जो फोल्डर ओपन किया, टेख और ब्लाइंड गौताम प्रजापती का, उसमें भी आप नया फोल्डर कर सकते हैं, अगर करना चाहे तो मतलब में कहने का मतलब यह है कि आप फोल्डर में भी फोल्डर क्रियेट कर सकते हैं तो मैं एक बार बैक आजाता हूँ वापिस से तो यहां से गाइज हम अब हमने जो नया फोल्डर क्रियेट किया, टेख और ब्लाइंड गौताम प्रजापती नाम से तो उसमें यहां से कोई भी फाइल हम मूव करके देखते हैं तो यह जो टेक्स तो स्पीच फोल्डर है उससे हम मूव करके देखते हैं तो फोल्डर का जो नाम है उसके आगे स्वाइब करेंगी राइट साइड तो मोर ऑप्शन आएगा तो यहां क्लिक करना है यहां क्लिक करना है तो यह है रिमूव फ्रॉम स्टार्ट यहां से लिंक कोई कर सकते हैं चैंज कलर कर सकते हैं एड सोटकट तू ट्राइव कर सकते हैं डीटेल संद अक्टिविटी देख सकते हैं एड सीदहत की पर उसे अड कर सकते हैं यहां से रिमूव कर सकते हैं तो मैंने अभी मतलब स्टार्ट में रखा हुआ है एसलिए यह मूव का बया द्यां मतलब यह नहीं बता है एड एक मेसी अजिए प्यार्ट करना ऑलियो करना है तो गाइज अब देखते हैं मूँ होता है या नहीं तो गाइज यह मूँ इसलिए नहीं होता कि उसमें मतलब भी काफी यह जो फोल्डर है उसमें भी काफी सारी फाइल्स है इसलिए यह मूँ नहीं होता कोई और फाइल्स को मूँ करके देखते हैं यह जो वापकीं.com अप्लिकेशन है उसे मूँ करते हैं तो यह मूँ आ गया है तो यहां हम क्लिक करेंगे मूँ करने के लिए तो यहां से हमें मूँ पर जो क्लिक कर दिया वहां फिर यहां हमें जिस भी फोल्डर में मूँ करना है तो यहां में क्लिक करता हूं मैंने यह फोल्डर बनाया था तो यह मूँ आ गया है तो यहां में क्लिक कर लिटा हूं तो यह जो फाइर मतलब वापकिंग.com सौंग एपलिकेशन को जब मतलब हमने वहां से मूँ किया था टैका टैक पर ब्लाइंड गौतम प्रजापती में फोल्डर में तो यह अब फोल्डर में मूँ हो चुका है देखते हैं इस पोल्डर में हमने मूँ की थी उस अप्लिकेशन को देखते हैं आ गई है या नहीं इस तरह आप किसी भी मतलब फाइल को मूँ कर सकते हैं अब बैक आपके आगे देखते हैं तो हमने मूँ करने मूँ कैसे करते हैं वो देख लिया अब आगे मिदला बख होई यह जो टॉप में के अप्लिकेशन है इसके आगे स्वाइब करके उसके मूर एक्षन को देख लेते हैं तो गैज यह तो गैज यह तो अप्लिकेशन है उस पर मैंने मूर एक्षन के पर क्लिक किया है तो उसमें पहला अप्षन है शेयर का तो हम शेयर कर सकते हैं शेयर करने के दो तारीके होते हैं एक मदलब मैनेज लिंक से और लिंक को कॉपी करके भी शेयर कर सकते हैं तो देखते हैं तो यह पहला है मैनेज पीपल एंड लिंक्स तो उसमें देखते हैं क्या होता है राइव वह एक्सेस तो वह एक्सेस मतलब की कौन आपकी लिंक का मतलब यह फाइल को एक्सेस कर सकी यह पुछ रहा है तो यह लिंक बता रहा है सो करता है मेरी तो यहां से में चेंड कर सकता हूँ अगर नहीं करना है तो यहां से डिस्मिस कर सकता हूँ और यहां से इसलिए ओनर बता रहा है यहां से लिंक सेटिंग कर सकते हैं उसमें क्या होता है दिखते हैं हेडिंग है यहां से लिंक कॉपी कर सकते है यह लिंक है जो अभी मैंने बताई थी यहां से चेंज कर सकते हैं तो हमें शेयर करना है तो शेयर पे क्लिक करते हैं पहले तो यहां जैसे ही मैंने गाइस शेयर पे क्लिक किया तो मेरे सामने की बड़ कुल गया यहां मैं जिसको भी अगर शेयर करना चाहूं उसका इमेल आइडी अ मरलब की टाइप कर सकता हूं अभी तक मैंने किसी को सेयर नहीं किया है मलब कि अगर मुझे सेयर करना है तो मैं उसका इमेल इडी अमचल यहां टाइप करके आप कर सकता हूं तो वो एक्सेस कर पाएगा यह यह मोर अप्शन बोड़ पर आप्शन इसमें इतना ही है तो इतना ही है तो एड कलावेलेटर है मतलब कि पीपल और ग्रूप जाने कि कोई एक या तो कोई एक इंडिविजियल या तो ग्रूप में भी शेयर कर सकते हैं ग्रूप को भी तो यह एड कलावेलेटर जो है उते देख लेते हैं वो इक एडिंग है बलब यहां से पीपल और ग्रूप एड कर सकते हैं जिसके अगर किसी को भी हमें से एड करना है तो मैं डिस्मिस कर देता हूं यहां से लिंक सेटिंग मतलब की है बंडिंग है वो यहां से लिंक कापी करके किसी को वाट्साप में या फेस्बुक पर या एमेल में नींक मतलब खी लिंक कोपी करके शेयर कर सकते हैं तो यह चैंज में क्या होता है देख लेते हैं तो यहां चैंज में कुछ नहीं होगा लिंक वही रहे कियोंकि मतलब जो अनर होता है उसकी लिंक है इसलिए यहां चैंज नहीं करते हैं मुझे पता था लेकिन आपको बताने के लिए मुझे यहां क्लिक करना है Link Settings, Copy Link, Dismiss, Link Set, Dismiss, Button तो मुझे किसी को सेहन नहीं करना ऐसे लिए, Dismiss पर क्लिक कर लेता हूं Who has access, Dismiss, Who has access, Dismiss, Button एक बार और करता हूं More Actions for Talkback-com.google.android.marvin.talkback-40200 More Actions for Talkback-com.google.android.marvin.talkback-402008-v4.2.0.apk Share and List 16 Items So guys, फिर से मैंने Talkback के आगे राइट साइड स्वाइप करके More Action action में क्लिक किया है हमने पहला वो More Action में जो पहला है Share उसको हमने देख लिया आगी का option देखते हैं More Action में ही Manage People and Links Manage People and Links मतलब कि उसमें तो वही होगा कि जो मतलब कि किसी की Link मतलब कि Manage कैसे कर सकते है यही होगा Share Manage People and Links Drive, Who has access, Dismiss, Button आगी है जो मैंने पहले आपको बताया अभी Share करके लिए Drive, More Action for Talkback Talkback, Manage People at the Start इर यहां से यह जो फाइल है उसे Start में एड़ कर सकते हैं Make Available Offline इर यहां से Make Available Offline भी कर सकते हैं Copy Link इर यहां से Link की Copy कर सकते है जो पहले मैंने Share के Option में बताया था Sam है Make a Copy इर यहां से Make Copy याने की APK फाइल की Copy बना सकते हैं Send a Copy तो मतलब की Make a Copy में अगर क्लिक करेंगे तो Direct हम जिसको भी Share करेंगे उसको सिधी APK फाइल की Copy ही जाएगी Link नहीं जाएगी Send a Copy इर यहां से Send a Copy यह भी कर सकते हैं मतलब की देखिए Make a Copy यहां से हम Copy बना सकते हैं APK फाइल की Send a Copy और यहां से Copy APK फाइल की जो है वो सिधी Send कर सकते हैं Open with फिर यहां से Open कर सकते हैं फाइल को Download यहां से हम खुद ही डाउनलोड कर सकते हैं तो इतने ही Option थे Rename हाँ, Sorry Download यहां से हम खुद डाउनलोड कर सकते हैं मतलब हमारी फाइल को फिर उसके आगे है Rename यहांने की फाइल का नाम अगर हम Talkbag है उसको नाम चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं Add Shortcut to Drive फिर यहां Add Shortcut to Drive मतलब की Shortcut में एड कर सकते हैं ट्रेम में Move फिर यह Move यहांने बहुत आपको करके दिखाया Details and Activity फिर यहां से Details and Activity यानि की कितनी साइज की है प्रब हमने ली थी नाम क्या है यह सब कुछ जानने को मिलगा चेक कर सकते हैं Add to Home Screen फिर यहां से सिधी उस फाइल को Home Screen पर एड कर सकते हैं Remove यहां से Drive में से Remove कर सकते है Report Amuse यहां से Report कर सकते हैं अगर Application में कोई Issue है तो Back Drive More Actions for Talkback MediaConverter-com.android.mediaConverter-15-0.9.3.apk Android App Column 2 इतने Option थे मटलब और देख लिए अब एक बार मटलब ने देख लिए अब एक बार मटलब ने देख लिए आपको दिखा दिया Views List यह भी मैंना आपको दिखा दिया Views List यहां क्लिक करते हैं तो Greet हो जाता है फिर दुबारा क्लिक करेंगे तो List हो जाएगा Text to speech folder Untitled document More Actions for Untitled Document फिर यह हमारे सारे Folder आ जाते हैं More Actions More Act Home Tap Share Home Tap 1 of 4 So guys, फिर से हम Home Tap पर आ जाते हैं All suggested Select Start Tap Shared Button Search and Drive Out of Files Tap 4 of 4 List 4 items Shared Tap Start Tap 2 of 4 Share Start Tap 2 of 4 Start Tap है उसमें मतलब कि जितनी फाइल हमें Add Start में Add Start में Add की होगी वह होगी Shared Tap 3 of 4 यहाँ Share Tap उसमें हमने जिसनी भी फाइल Share की होगी वह बत Show करेगा फिर यह Files Tap को देखते हैं My Drive My Drive Selected Search Create Selected Computer Sort By Name Views List Text More Actions More Actions More Actions For Tech For Blind God Of Gratio Patti So Here My File Show So Back One In My Home Google Edit Box Add Drive Drive Google Drive More Navigation Signed In Search And Drive More Navigation Options Button So Guys फिर से हम More Navigation Options में जाते हैं और File Upload कैसे होती है यह दिख लेते हैं Menu Google Drive Recent Offline Trash Backups Settings Open Feedback Storage iStorage Recent Offline Trash Offline Backups Recent Recent Back Search Envision I Underscore More Actions Color Name Snatch Noise Reducer Underscore V0.5 More Actions More Actions ETI ETS Late Back Button I Drive Recents Home Text Compute Create Signed In Us More Navigation Options Button So, More Navigation Options In More Navigation Options Google Drive Recent Offline Trash Backups Trash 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 फिर ये बाई storage है वो भी देख लिया back button back आ जाता हूँ मैं वापिस से हम create में जाते है जो हमने मतलब create में जाके tech for blind गौतम प्रजापती का फोल्डर create किया था वापिस से हम उप में आये तो हम देखते हैं अब लोट मतलब फाइल को अब लोट कैसे करते हैं तो यहां अब लोट पर हमें क्लिक करना है राइव रीसेंड रीसेंट सर्च मॉराफ नचेक्ट इमज़ज जैक्ट आइडियो जैक्ट आक्स तो गाइस देखिए मैंने पहले ही बताया था कि जैसे ही अब लोट पर क्लिक करेंगे तो हमें क्या अब लोट करना है उसके बारे में पुछेगा तो मैं मैं करें यहां से अब सीधा नौट चेक्ट आडियो वीडियो या इमीजी यहां से सीधा नौट चेक्ट करके भी कर सकते हैं और सोरूट में जाके माइ फायल में जाके भी कर सकते हैं तो मतलब मैं जाके माइ फायल में अभी क्लिक करता हूं मैं अब इंटरनल स्टोरज में क्लिक कर लेता हूं अब इंटरनल स्टोरज में क्लिक कर लेता हूं अब तैक्ट करें अब आप एस दया है। तो आपको सारे फोल्डर्स करें इस में से कोई भी फोल्डर मतलब जो आपको चूज करना है नवाँ चेक करके फिर उस प्रोडर में आप जा पाओगे लेकिन मैं एक इमेज आपको अबलोड करके बता देता हूँ मैं इमेज में आ चुका हूँ यहां WhatsApp इमेज फोडर है उसमें मैं क्लिक करता हूँ यह मोर बोलते रहते हैं हमारे यहां तो यह WhatsApp में एक इमेज है मेरा उस पर मैं क्लिक कर लेता हूँ तो मैंने फोटो सेलेक कर लिया है यहां डन बतन पर क्लिक कर लेता हूँ तो यहां हमारी फाइल अपलोड हो चुकी है अब देखते हैं उस पोल्डर में आ गई है या नहीं देख लेता है गरण देख लेख वार देगा हो गई कोई बात नहीं यहां अपलोड करके फिर उसमें मूग कर देंगे लेकिन आपको मरलब जो आपने फोल्डर बनाया है उसमें अपलोड करने है तो उस फोल्डर में जाके फिर क्रियेटर मरलब बटन पर क्लिक करना होगा तो उसी फोल्डर में आएगी कोई पाइल मतलब कि आडियो वीडियो या एमिज तो उस पोल्डर में जाके फिर create बटन से आप कर सकते हो और दूसरा तरीका यह है कि आप सिधा मदलब की drive में अगर नहीं जाना है तो सिधा my file या file manager में जाके फिर उस item को choose करने नहीं है जिसको आप upload करना चाहते हो और उसको मदलब share button पे click करके मदलब की जो भी आपको item upload करने है जैसे कि एक image upload करना है तो आपको file manager में जाके उस image को choose कर लेना है उसके बाद share button के button पर click करके फिर आपको save to drive करके भी upload कर सकते हो save to drive में जैसे upload पर click करोगे save to drive तो वहाँ आपको show करेगा कि आपकी file इस folder में save होगी मतलब की last time जो folder आपने file upload की होगी वह फोल्डर सो करेगा तो अगर आपको change करना है तो वहाँ से आप कर सकते हो है ना तो देख लेते हैं उसको भी तो मैं यहां माई file में जा रहा हूँ मेरी file में दिर में तो यह images में click करता हूँ यह WhatsApp Images में मैं जा रहा हूँ तो यह जो फोटो है उसको मैं long rest करकर चेक कर लेता हूँ यह फोटो में मतलब मेरी image जो है वो select हो चुकी है तो देखे गाइज यहां जैसे मैंने image को select किया तो move copy करने है तो कर सकता हूँ share कर सकता हूँ delete भी कर सकता हूँ फिर more option में detail चेक कर सकता हूँ लेकिन हमें drive में upload करने है इसलिए share पे click करूँगा share, not checked, nearby share, quick share, share instantly with darby, branch upon, rinuko, nickel, my drive, whatsapp, rofi, google, search, video show, video show snapchu, lock in default, video show, messages, drive, admin, drive, save to drive यह drive, save to drive, तो यहां click कर लेना है showing english open parody list, account, editing, img-2010630-wa0029.jpg, edit box तो यह image का नाम है account, drop down list, branch upon 85, gmail.com, disabled यहां account number 100 करेगा folder, my drive, click to change देखे, यह my drive folder बता रहा है, यहां से मैं अगर चैंज करना चाहूँ तो कर सकता हूँ तो चैंज करना है, हमने जो नया folder create किया हुआ था, उसमें keyboard hidden, my drive, select as create new folder, sort by name, new list, create new folder, out of print तो यहां भी आपने new folder create कर सकते हैं तो इस folder में हमें फाइल को upload करना है, तो यहां tag for blind को तम प्रजाबती पर क्लिक कर लेता हूँ तो यहां tag for blind, select test and create new folder, sort by name, row 1 and create, two rows, new columns फिर उस folder में भी create folder आ रहा है, लेकिन हमें नही folder create करना है फिर यहां select button पर क्लिक कर लेना है फिर यहां save कर लेना है फिर यहां save कर लेना है तो गाइज, विशी फाइल अब लोड की जाती है, हम देख लेते हैं अब ड्राइव में जाके वापिस से फोल्डर में आ चुका हूँ तो यहां मतलब मैंने वो साइटी में वाइफाइ अगर कनेक्ट हो तो ही फाइल अब लोड हो ऐसा रखा इसलिए रिजूम अब लोड करना पड़ेगा अश्म अब लोड करना पर लोड करना अब लोड कर दोर लोड रसी है तो गाइज कुछ नेट का प्रॉब्लेम है इसकारण यह अबलोड नहीं हो रहा है लेकिन इसी तरह आप कोई फाइल को अबलोड करते हो तो यह हो जाएगा अभी नेट का कुछ प्रॉब्लेम है तो देख लेते हैं क्लोज कर देते हैं एक बार तो गले कर देख कर दो अ हो जा एक पर थबलोड़ बस्पान खटन गया प्रस्टत टितर वाएगा जियो जाएब ट धना इसक खड़िगर देर इख अर फेल्ज थिड़ सांद रचल्स जया शर आपल्स तो प्रॉब्लेंग टो उर्वर्वर्च तवर्ण अनमट्रश एपल्स से तुम में एक एकुछ अबर कह लो तो तो यहां नोट चेक कर लेना है लेकिन हमने ओके दिया लेकिन फिवी क्यों इसा हुआ पता नहीं तो हमने मरलोब सेटिंग को चैंज कर लिया है अब एक बार और एक बार करके देखें टुम बार था जहीको चैंज कर है तो मैं में इमीज को देलेक्ट कर लिया है तो यहां से उकर लेता हूँ आप देखते हैं आई है या नहीं उसमें तो जाल ये लेक्स कर कि अ fazem tap start notification shade draw stop auto responder for what notification set clear auto camera draw stop pause recording seven expand collapsed one upload paused drive expand button collapsed one expand button एक मिनेट देख लेते हैं एक्समाइट गलाप्स बटन रिजूम बटन तो यहां से रिजूम कर लेते हैं 11,30 a.m. drive 11,30 a.m. sensing items drive sensing your files and folders so guys आप जब भी फाइल अप्डॉट करोगे तो ऐसा प्रॉब्लम होगा ही तो आपको notification panel को open करके फिर वहां से रिजूम करके ही आप upload कर सकते हो है ना तो यह प्रॉब्लम अभी मतलब जो नया update आया है उसमें यह होता है तो इसी तरह ही आपको करना रहेगा फाइल को आप upload करोगे तो फिर आपको मतलब नहीं होगी फिर notification को पैनल को उपन करके आपको रिजूम अप्लेट पे करके ही करना होगा क्योंकि नया जो अप्डेट आया उसमें ऐसा ही है तो जाइज आप देख लेते हैं तो देखिए गाइज आगई है हमारी फाइल यहां जो हमने अप्लोड की थी वह तो इसी तरह अप्लोड कर सकते हैं सब कुछ मैंने बता दिया है सो गाइज का यह वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना और गूगल ड्राइव को यूज भी हम इस तरह कर सकते हैं कि शोगाइज आगρχे बिडियो में बस इतना ही मिलते है किसी नेक्स बीडियो के साथ तब तक के लिए बढ़राय का